यहाँ पे बड़ौदा personal loan के कुछ फीचर्स वगैरह देख लेते हैं तो कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं तो कोई भी सैलरीड इंडिविजुअल हो या सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल हो या सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल वगैरह हो जो कि बिजनेस वगैरह करता हो तो वो लोग जो है यहाँ से एलिजिबल माने जाएंगे। यहाँ पे आप जो मिनिमम एज जो अप्लाई करने की है वो 21 साल और मैक्सिमम जो है सैलरीड के लिए 60 साल और नॉन सैलरीड के लिए 65 ईयर्स है। फिर यहाँ पे मैक्सिमम आप जो है यहाँ पे 20 लाख तक का जो है लोन ले सकते हो। अगर आप मेट्रो और अर्बन एरियाज में रहते हो तो आप यहाँ पे मिनिमम जो है 1 लाख से स्टार्टिंग होगी और रूरल और सेमी अर्बन ब्रांच से हो तो यहाँ पे पचास हजार से स्टार्टिंग हो जाएगी लोन की। प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे क्या लगती है, जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय जिनका सैलरी अकाउंट बैंक ऑफ बड़ौदा में होगा उनकी कोई भी प्रोसेसिंग फीस नहीं लगेगी और जो अदर एम्प्लॉय होंगे वो तो उनको एक परसेंट से लेकर दो परसेंट तक की जो है प्रोसेसिंग फीस लग सकती है, जैसे मिनिमम जाएगी जो एक हजार रुपए तक और मैक्सिमम जो है दस हजार रुपए तक आपकी लग सकती है। Eligibility देख लीजिए क्या रिक्वायर होती है। किसी भी पर्सनल पर्पस के लिए आप यहाँ से लोन ले सकते हो, जैसे कि कोई मेडिकल इमरजेंसी है, कोई आपकी वेडिंग वगैरह है या आपको वेकेशन वगैरह के लिए लोन चाहिए तो आप यहाँ से personal loan ले सकते हो। अब यहाँ पे Eligibility क्या रिक्वायर होती है, तो कोई भी जो एम्प्लॉय होंगे सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के जो भी सैलरीड वगैरह इंडिविजुअल होंगे या किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में पढ़ाते होंगे तो मिनिमम वन ईयर का जो है कंटिन्यूशन होना चाहिए आपका। फिर अगर प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज वगैरह में काम करते हो तो वहां पे भी जो है मिनिमम वन ईयर से जो है आप काम वगैरह कर रहे हो। इंश्योरेंस एजेंट है वो लास्ट टू ईयर से जो अपना बिजनेस वगैरह कर रहे हैं। सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल जैसे कि डॉक्टर, इंजीनियर, आर्किटेक्ट वगैरह आते हैं तो उनकी भी जो है मिनिमम वन ईयर का जो है स्टेबल बिजनेस होना चाहिए। अब सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेस जो पर्सन होंगे वो भी अपना एक साल से जो है बिजनेस वगैरह कर रहे होंगे। और यहाँ पे स्टाफ जो बैंक ऑफ बड़ौदा के स्टाफ मेंबर्स हैं और एनआरआई है वो यहाँ से एलिजिबल नहीं होंगे इस personal loan स्कीम को लेने के लिए। मिनिमम एज जो अप्लाई करने के वो बताया गया इक्कीस साल है। अब यहाँ पे कितना जो है मैक्सिमम लोन मिल सकता है, तो बीस लाख तक का मैक्सिमम लोन मिल सकता है। मिनिमम आपको यहाँ पे एक लाख से स्टार्टिंग होगी फॉर मेट्रो एंड अर्बन और यहाँ पे पचास हजार से स्टार्टिंग होगी रूरल और सेमी अर्बन एरियाज के लिए। पेनल्टी इंटरेस्ट जो लगेगी यहाँ पे दो परसेंट तक लग सकती है। अगर आपका जो है मान लीजिए आप ईएमआई पे करते हो उसको आप लेट कर देते हो तो आपको दो परसेंट पर मंथ के हिसाब से यहाँ पे चार्जेस वगैरह देने पड़ेंगे। इंटरेस्ट रेट वगैरह क्या है यहाँ पे ये देख लेते हैं। तो सबसे पहले बैंक ऑफ बड़ौदा में अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, डिफेंस पर्सन हो जिनकी सैलरी बैंक ऑफ बड़ौदा में आती है तो उनको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा टेन पॉइंट नाइन जीरो से स्टार्टिंग होगी, इलेवन पॉइंट फोर जीरो परसेंट तक जाएगा। अब यहाँ पे कुछ एम्प्लॉय होंगे जो सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट के होंगे, पीएसयूज के होंगे, लिस्टेड पब्लिक लिमिटेड कंपनीज में होंगे या किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में है जिनकी सैलरी अकाउंट किसी अदर बैंक में है, तो उनके लिए जो रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होगी इलेवन पॉइंट नाइन जीरो से स्टार्टिंग होगी, सिक्सटीन पॉइंट टू फाइव परसेंट तक जाएगा। फिर यहाँ पे कैटेगरी बी में जिसमें employ of private public trust LLP, insurance agent, self employed professional वगैरह आते हैं जिनका अकाउंट बैंक ऑफ बड़ौदा में है तो उनको ट्वेल्व पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट से स्टार्टिंग होगी, सिक्सटीन पॉइंट टू फाइव परसेंट तक जाएगा। फिर यहाँ पे जो आते हैं employ of private public trust LLP, insurance agent, self employed professional जिनका अकाउंट बैंक ऑफ बड़ौदा में नहीं होगा उनके लिए फोर्टीन पॉइंट सिक्स फाइव से स्टार्टिंग होगी, एटीन पॉइंट टू फाइव परसेंट तक जाएगा। तो ये रहा personal loan के देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट चलते हैं। अब डॉक्यूमेंट क्या रिक्वायर होते हैं personal loan लेने के लिए, तो सबसे पहले तो आपको completely filled loan application form देना पड़ेगा with three passport size photo, bank account statement last six month का। फिर यहाँ पे प्रूफ ऑफ रेजिडेंट में आप कोई एक डॉक्यूमेंट दे सकते हो, valid passport, Voter ID card, driving licence, अपना कोई बिल दे सकते हो। प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में आप पैन कार्ड, आधार कार्ड, अपना कोई passport, voter ID card, driving licence वगैरह दे सकते हो। फिर अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल होगे तो इनकम प्रूफ के तौर पर लास्ट थ्री मंथ का सैलरी स्लिप और लास्ट सिक्स मंथ का बैंक अकाउंट स्टेटमेंट वगैरह आपको दिखाना पड़ेगा। और सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल के लिए यहाँ पे balance sheet, profit and loss account statement, computation of income last one year ये आपको दिखाना पड़ेगा। इनकम टैक्स रिटर्न जो है आपको लास्ट वन ईयर का दिखाना पड़ेगा। जो भी आप बिजनेस वगैरह करते हो तो उसके बिजनेस प्रूफ दिखाना पड़ेगा, जिसमें आप गुमास्ता licence, registration certificate, service tax registration दिखा सकते हो। फिर यहाँ पे IT assessment, clearance certificate, income tax चालान, टीडीएस सर्टिफिकेट ये आप दिखा सकते हो। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह रिक्वायर होते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा से personal loan लेने की।